हेलो दोस्तों, आप सभी का Shri Sri Krishna Institute में स्वागत है। पुनः एक बार CURRENT AFFAIRS लेके उपस्थित हैं और आज है आपका 30 OCTOBER 2020। तो आइए जानते हैं 30 OCTOBER 2020 से कुछ महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS। पहला प्रश्न है कि 1 नवंबर से प्रभावी होने वाले सब्जियों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया? यानी इसी को हम लोग कहते हैं एमएसपी, यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस है। यानी एमएसपी क्या होता है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य। यह केंद्र सरकार के द्वारा पहले ये जारी की जाती थी। कहने का मतलब जो भी फसल का उत्पादन होता है तो फसल के उत्पादन जो होता है तो उत्पादन के बाद उचित उसकी लागत मिले, इसी के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य जारी की जाती है। यानी कहने का मतलब किसी फसल का लागत लगा सौ रुपया, लागत लगा सौ रुपया, तो मार्केट में बेचने पर लगता है कि अस्सी रुपया में मार्केट में अगर भाव हो जाए तो उस स्थिति में किसान की क्या होती है, क्षति होती है। इसलिए न्यूनतम समर्थन मूल्य के द्वारा उसके लागत से कुछ ज़्यादा पैसा तय करके सरकार इस मूल्य पर उस वस्तु को क्या करती है, खरीदती है। तो इस तरह करने वाला आपका राज्य हो गया है केरल। कौन हो गया? केरल। जिस तरह केंद्र सरकार जारी करती थी उसी तरह का ये भी जारी किया है न्यूनतम समर्थन मूल्य। यानी कहने का मतलब जो भी सब्जी है या फल का उत्पादन होगा, यानी उत्पादन में जितना लागत होगा उसका 20% एक्स्ट्रा एमएसपी तय करेगा, 20% एक्स्ट्रा। यानी कहने का मतलब अगर 100 रुपया उसका लागत लगा तो उसको आपको केरल सरकार कितना देगा, 120 रुपया देगा। तो ये लागू कौन किया है? केरल सरकार ने लागू किया है, जो प्रभावी होगा 1 नवंबर 2020 से। क्या होगा? 1 नवंबर 2020 से। यह 16 प्रकार के फल और सब्जियों का नाम है जिस पर एमएसपी वो तय किया है। क्या किया है? तय किया है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न, किस राज्य सरकार ने पीएम स्वनिधि योजना के तहत ऋण देने में पहला रैंक हासिल किया है? तो पीएम स्वनिधि योजना कहने का मतलब होता है कि ये प्रधानमंत्री के का द्वारा चलाया गया एक ऐसा योजना है, खासकर कोविड नाइन्टीन के कारण जो भी हमारे रेली पट्टी पर काम करने वाले हो या फल या ठेला पर जो सब्जी या फल बेचते हैं उन लोगों के लिए आर्थिक लाभ पहुंचाने के लिए ये पीएम स्वनिधि योजना की शुरुआत किया गया। पीएम स्वनिधि योजना की शुरुआत किया गया आपको 1 जून 2020 को। कब शुरू किया गया? 1 जून 2020 को। इसमें आर्थिक लाभ पहुंचाया जाएगा।
यानी वो आपको खासकर रेहड़ी पट्टी पर जो काम करने वाले हो या फल या सब्जी बेचने वालों को आर्थिक मदद दी जाएगी सरकार के द्वारा। तो यह आर्थिक मदद देने में पूरे भारत में पहले स्थान पर है उत्तर प्रदेश। कौन है? पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है। तो उत्तर प्रदेश सरकार से याद रखेंगे, हाल ही में यह मिशन शक्ति लॉन्च किया गया था। मिशन शक्ति यूपी सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया था। और यहाँ पर सिटी सेफ्टी प्रोजेक्ट का भी शुरुआत हाल ही में की गई थी यहाँ के आपके राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के द्वारा। और यह देश का पहला राज्य है जहाँ एक विशेष पुलिस दल का गठन किया जाएगा और बिना मजिस्ट्रेट की अनुमति से किसी से पूछा जा सकता है। यही नहीं, और एक स्पेशल पुलिस बटालियन की गठन की जा रही है, खासकर उसमें महिला ही शामिल होगी। क्या होगी? महिला ही शामिल होगी। ये उत्तर प्रदेश सरकार की योजना है, यानी घोषणा की गई है हाल ही में। और उत्तर प्रदेश में नोएडा में आपको सबसे बड़ी में क्या बनाई जा रही है? फिल्म सिटी बनाने की बात कही गई है। और उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं। तो आइए देखते हैं, पंजाब से याद रखेंगे, पंजाब के हमारे सीएम हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह। और कैप्टन अमरिंदर सिंह ने हाल ही में अपने विधानसभा में कृषि बिल के खिलाफ अपने विधानसभा में एक विधेयक प्रस्तुत किए थे। क्या किए थे? विधेयक प्रस्तुत किए थे। और साथ ही सरकारी नौकरियों में महिलाओं के लिए तैंतीस प्रतिशत रिजर्व सीट कर दिए। कितने परसेंट? तैंतीस परसेंट इन्होंने रिजर्व सीट कर दिया। और जो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो हुआ था आपको उड़ीसा में, तो यूनिवर्सिटी गेम्स में पहले स्थान पर था आपको पंजाब। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है कि नाटो ने किस देश में नया अंतरिक्ष केंद्र स्थापित करने की योजना बनाई है? तो नाटो कहने का मतलब नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है, जो इसमें उनतीस सदस्य है। इसमें देशों की संख्या कितनी है? उनतीस सदस्य देशों की संख्या है जो आपसी सहयोग के लिए बनाया गया है। और इसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स है। कहाँ है? ब्रुसेल्स है, ब्रुसेल्स है। ये कहाँ है? बेल्जियम में है। कहाँ है? बेल्जियम में। कहाँ है? बेल्जियम में है। इसकी स्थापना हुई थी आपको चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। नाटो की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। तो चाइना और रूस को प्रभाव को देखते हुए इसका अपना एक अंतरिक्ष केंद्र स्थापित कर रहा है जर्मनी में। कहाँ स्थापित कर रहा है? जर्मनी में। रामस्टीन एक जगह है, रामस्टीन एक जगह है, वहीं पर यह स्थापित की जाएगी नाटो का अंतरिक्ष केंद्र। तो इसको याद रखेंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
देखिए अगला प्रश्न है कि गुरु तेग बहादुर की चार जयंती मनाने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है? तो गुरु तेग बहादुर जो हैं वो सिख धर्म के नौवें गुरु हैं, यानी सिख धर्म के नौवें गुरु हैं। तो सिख धर्म के जो नौवें गुरु हैं उनका नाम है गुरु तेग बहादुर, जिनका जन्म हुआ था एक अप्रैल 1621 ईस्वी में। इनका जन्म कब हुआ था? एक अप्रैल 1621 में इनका जन्म हुआ था और 11 नवंबर 1675 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। तो सिख धर्म के नौवें गुरु हैं, इनका चार जयंती मनाई जाएगी आपको एक अप्रैल 2021 में। कब मनाई जाएगी? एक अप्रैल 2021 में मनाई जाएगी इनकी 400 जयंती। तो उसको अच्छा तरह से भव्य मनाने के लिए सत्तर सदस्यीय सत्तर सदस्य के सदस्यीय सत्तर सदस्यीय एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया है। सत्तर सदस्यीय उच्च समिति का क्या किया गया है? गठन किया गया है, जिसका अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, जबकि इसकी सचिव हैं हमारे गृह सचिव अजय भल्ला हैं। अजय भल्ला ही इसका क्या है? सचिव है। तो सिख धर्म के नौवें गुरु जो तेग बहादुर हैं, इनकी 400 जयंती मनाई जाएगी एक अप्रैल 2021 ईस्वी को। अब रहा बात ये सिख धर्म जो है, सिख धर्म में कुल दस गुरु हुए थे। पहले गुरु गुरु नानक थे, दूसरे गुरु आपको अंगद थे, तीसरे गुरु अमरदास थे, चौथे गुरु रामदास थे, पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव थे और छठवें गुरु गुरु हर गुरु हरकिशन थे और सातवें गुरु गुरु हर राय थे। तो इस तरह गुरुओं की संख्या में ये सिख धर्म के नौवें गुरु थे और दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह हैं। तो इनको इस्लाम धर्म को नहीं मानने के कारण औरंगजेब के द्वारा इनकी हत्या कर दी गई थी ग्यारह नवंबर नवंबर सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी को, क्योंकि इस्लाम धर्म को इन्होंने स्वीकार नहीं किया, इसी कारण औरंगजेब के द्वारा इनकी हत्या कर दी गई। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है कि भारत ने किस राज्य में बनी उत्सव का आयोजित किया गया था? देखिए बनी उत्सव आयोजित किया गया था आंध्र प्रदेश में इस कोविड 19 के दौरान, और साथ ही इस एरिया में आपको धारा 144 लगा हुआ था, उसके बावजूद भी ये बनी उत्सव मनाया गया। देखिए बनी उत्सव जो होता है ये माल मलेश्वर मलेश्वर क्या नाम है, माल मलेश्वर मूर्ति है, और इसी मूर्ति को लेकर यह बनी उत्सव मनाया जाता है, जिसमें लोग हाथों में डंडा और हाथ में क्या ले ले रहते हैं, मिसाइल ले ले आग का मिसा, मिसाल ले रहते हैं और एक दूसरे से ये आपस में वो माल मल्लेश्वर मूर्ति को पाना चाहते हैं, क्योंकि शुभ माना जाता है, जिसको ये मूर्ति मिलेगा उसे क्या माना जाता है, शुभ माना जाता है। और इसी को पाने के लिए लोग हाथों में मसाल और डंडा ले ले रहते हैं। इसमें बहुत से लोगों की क्या आ जाती है, चोट भी आती है। और यह मनाया गया आपको आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में, आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में। ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि इस कोविड नाइन्टीन और धारा 144 के बाद भी लोग यह उत्सव को मनाया है आंध्र प्रदेश के कुरनूल में। और देवरगट्टू एक जगह है, कुरनूल में देवरगट्टू एक जगह है, वहीं पर ये मनाया गया था। याद रखेंगे आंध्र प्रदेश के विधानसभा में तीन राजधानी बनाने की बात कही गई है, उसमें कर्नूल भी है। यानी आंध्र प्रदेश के तीन, तीन राजधानी की बात कही गई है, उसमें आपको एक कर्नूल भी है, विशाखापट्टनम है और अमरावती है। यानी यहाँ पर तीन राजधानी बनाने की बात कही गई है, उसके विधानसभा में एक विधेयक पारित किया गया, क्योंकि आंध्र प्रदेश के सीएम जो है जगनमोहन रेड्डी के द्वारा, तो वहाँ पर तीन राजधानी बनाने की बात कही गई, कर्नूल, विशाखापट्टनम और अमरावती। और भाषा के आधार पर गठित होने वाला यह देश का पहला राज्य था आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश से ही आपको 2 जून 2014 को तेलंगाना एक अलग राज्य बना। यानी आंध्र प्रदेश से ही अलग होकर 2 जून 2014 को तेलंगाना का बना, एक अलग राज्य बना। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है कि जिला स्तर पर सार्वजनिक वित्तीय प्रबंध प्रणाली यानी पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम को शुरू करने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? तो ये पहला केंद्र शासित प्रदेश है जम्मू कश्मीर। यानी जम्मू कश्मीर के हर जिले में यानी सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधक प्रणाली के द्वारा, इसके प्रणाली के द्वारा आसानी से रसीद कटवा सकते हैं या वित्तीय लेन देन आसानी से किया जा सके, इसीलिए जम्मू कश्मीर के हर जिले में ये शुरू किया गया। देखिए जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित राज्य बना आपको 31 अक्टूबर 2019 को। पहले आपको जम्मू कश्मीर राज्य था और 31 अक्टूबर को जम्मू कश्मीर से दो राज्य बना, एक जम्मू कश्मीर स्वयं रह गया और एक बना लद्दाख। क्या बना? लद्दाख बना और एक केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर बना 31 अक्टूबर 2019 को। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर ही है और लद्दाख की राजधानी कहाँ है? लेह। और लद्दाख में दो ही जिला है आपको, लेह और कारगिल, लेह और कारगिल है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा है। अभी जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? मनोज सिन्हा है।
जबकि नई दिल्ली भी क्या है, एक केंद्र शासित प्रदेश है और हाल ही में यहाँ के सीएम अरविंद केजरीवाल के द्वारा दिल्ली ग्रीन ऐप लॉन्च किया गया है और पौधारोपण नीति, पौधा लगाओ पेड़ बचाओ अभियान की शुरुआत किया गया है। कहाँ? दिल्ली सरकार के द्वारा। यानी दिल्ली भी क्या है, एक केंद्र शासित प्रदेश है। और लद्दाख भी क्या है, एक केंद्र शासित प्रदेश बना इकतीस अक्टूबर 2019 को। और चंडीगढ़ भी क्या है, एक केंद्र शासित प्रदेश है जो हरियाणा और पंजाब की क्या है, राजधानी भी है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है कि किस जिले को, किस जिले को नेशनल वाटर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यानी कहने का मतलब वो जल का संरक्षण करना, नदियों को संरक्षण करना और स्वच्छता को अच्छे ढंग से व्यवस्थित करने के लिए ये दो जिलों को पुरस्कार दिया गया। वह दो जिला है बिलासपुर और सूरजपुर, यानी ऑप्शन नंबर डी है। और ये दोनों जिला है छत्तीसगढ़ में। कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। तो याद रखेंगे छत्तीसगढ़ का बिलासपुर और सूरज सूरजपुर है। याद रखेंगे बिलासपुर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पूछता है दक्षिणी प्रश्न पूछता है कि दक्षिणी पूर्वी मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ है। तो दक्षिणी पूर्वी मध्य रेलवे का अगर हेडक्वार्टर पूछा जाए तो उसका आंसर होगा आपका, उसका आंसर क्या होगा, आपका आंसर हो जाएगा आपका बिलासपुर। तो बिलासपुर से याद रखेंगे दक्षिणी पूर्वी मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ है, बिलासपुर। इंदौर जो है ये मध्य प्रदेश का है, ये भारत का सबसे स्वच्छ शहर है। यहीं पर प्लास्टिक प्रीमियर लीग की शुरुआत हुआ है, यहीं पर प्लास्टिक प्रीमियर लीग की शुरुआत हुआ है। यानी प्लास्टिक प्रीमियर लीग की शुरुआत कहाँ हुआ है, इंदौर में हुआ है, जो 45 दिन तक चलेगी। इसमें चार टीमें हैं। कितने टीमें हैं? चार टीमें हैं जो अलग अलग जगहों से जाकर कचरा इकट्ठा करेगी। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में छठे ब्रिक्स संसदीय मंच में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया। तो ये कहने का मतलब, ब्रिक्स कहने का मतलब ये ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका के ये पांच देशों का एक संगठन है। पांच देशों का एक संगठन है। इसकी स्थापना हुआ था 2009 में। कब हुआ था स्थापना? 2009 में। पहले ब्रिक था, बाद में मिल गया साउथ अफ्रीका, इसलिए ये बन गया ब्रिक्स 2010 के बाद, और 2009 में ये ब्रिक्स बना था। तो 2020 में ब्रिक्स का जो मीटिंग चल रही है वो आपको चल रही है रसिया में। कहाँ चल रही है? रसिया में। तो यहाँ संसदीय मंच का, संसदीय कहने का मतलब, संसद कहने का मतलब अलग अलग देशों का जो संसद है उसमें का जो हेड होता है वो इस मीटिंग में भाग लिया था। तो भारत में संसदीय में आपको दो पार्ट होता है, एक राज्यसभा होता है और एक लोकसभा होता है। क्या होता है? लोकसभा।
यानी संसद में दो सदन होता है, राज्यसभा और लोकसभा। और जब हम इसको राष्ट्रपति को इसमें मिला देते हैं तो ये पूरे संसद बन जाता है। यानी संसद में कितने अंग होते हैं? तो तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। और संसद में सदन कितने होते हैं? तो सदन दो ही होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। तो लोकसभा के जो हमारे अध्यक्ष हैं वो उनका नाम है ओम बिरला। क्या नाम है? ओम बिरला। और ब्रिक्स के संसदीय मंच में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? ओम बिरला किया, जो हमारे लोकसभा अध्यक्ष। कौन है? लोकसभा अध्यक्ष है ओम बिरला। जबकि एस जयशंकर हमारे विदेश मंत्री हैं, Ajit Doval N S A national security adviser, यानी कहने का मतलब राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, और राजनाथ सिंह हमारे रक्षा मंत्री हैं। देखिए ब्रिक्स का नवंबर में मीटिंग होने वाली है राष्ट्राध्यक्षों का, यानी नवंबर में इसका मीटिंग होगा रसिया में, और इसकी अध्यक्षता करेगा रसिया। और इस मंच पर पहली बार इस भारत और चाइना के विवाद के बाद पहली बार हमारे भारत के प्रधानमंत्री और चाइना के हमारे राष्ट्रपति शी जिनपिंग आमने सामने मिलेंगे। किस मीटिंग में? तो ब्रिक्स के मीटिंग में ही आमने सामने मिल सकते हैं, जो नवंबर में आयोजित होने वाली है। वर्चुअल मीटिंग होगी, रसिया के द्वारा अध्यक्षता की जाएगी, जो देश में होती है उसी उसकी अध्यक्षता करता है। और ब्रिक्स बैंक की भी स्थापना हुई थी 2014 में, यानी ब्रिक्स का एक अपना बैंक भी है जिसका हेडक्वार्टर शंघाई है, और उसका अध्यक्ष जो बनता है ये अलग-अलग देशों के द्वारा पाँच-पाँच साल के लिए बनाया जाता है। पहली बार भारत ही इसका अध्यक्ष बना है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में रानी पद्मावती का एक स्मारक किस राज्य में बनाया जाएगा? तो रानी पद्मावती जो है वो राणा रतन सिंह की, राणा रतन सिंह की पत्नी थी, जो चित्तौड़गढ़ के शासक थे। कहाँ के? चित्तौड़गढ़ के शासक थे। यानी मेवाड़ की राजधानी कहाँ थी? चित्तौड़गढ़। और चित्तौड़गढ़ वर्तमान में कहाँ है? राजस्थान में। तो राणा रतन सिंह की वो पत्नी थी रानी पद्मावती, जिसे खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी ने उसे पाना चाहता था, क्यों कहा जाता है कि उस जमाने में बहुत ही सुंदर थी पद्मावती, जिसे प्राप्त करने के लिए राणा रतन सिंह से युद्ध करने के लिए आया था अलाउद्दीन खिलजी। और राणा रतन सिंह के हारने के बाद रानी पद्मावती और उनके साथ जितने भी मेंबरशिप की महिलाएं थी सब जौहर कर ली थी, यानी आत्मदाह कर ली थी उनके हारने के बाद। तो इस तरह रानी पद्मावती अपनी दुनिया को छोड़ दी थी। तो मध्य प्रदेश के हमारे सीएम जो हैं शिवराज सिंह चौहान ने यह घोषणा किया है कि मध्य प्रदेश की राजधानी जो है भोपाल में रानी पद्मावती की क्या बनाई जाएगी? प्रतिमा बनाई जाएगी। तो रानी पद्मावती की प्रतिमा कहाँ बनाई जाएगी? स्मारक मध्य प्रदेश में। जबकि यहाँ कहाँ की थी? तो चित्तौड़गढ़ की थी, राजस्थान के। और किसकी पत्नी थी? राणा रतन सिंह के। क्यों जहर की? तो अलाउद्दीन खिलजी के कारण वो कर दी। यानी खिलजी वंश के जो शासक था जिसका नाम था अलाउद्दीन खिलजी, और अलाउद्दीन खिलजी जो है खिलजी वंश के सबसे महान और प्रतापी शासकों में से था। उसने सैनिकों का नगद वेतन देना हो, घोड़े पर हुलिया लिखने की प्रथा हो, या बाजार नियंत्रण प्रणाली हो, ये सबसे पहले उसी ने लागू किया था। तो आइए देखते हैं राजस्थान से याद रखेंगे, राजस्थान को एशियाई एशियाई डेवलपमेंट बैंक ने अभी 300 मिलियन डॉलर के क्या दिया है, ऋण दिया है 14 शहरों को स्वच्छ बनाने के लिए। और हाल ही में आपको राजस्थान में मोक्ष कलश योजना की शुरुआत किया गया था। और छत्तीसगढ़ जो है इस, इसके सीएम है भूपेश बघेल, और इनके द्वारा कृषि बिल के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका लगाया गया था छत्तीसगढ़ के द्वारा। और उड़ीसा में हाल ही में रेडियो पाठशाला की शुरुआत हुआ, सुजोल ड्रिंक टैप फॉर मिशन की शुरुआत हुआ, जल को की क्वालिटी को बढ़ाना और 2022 तक हर घर तक जल पहुंचाने के लिए शुरू किया गया था उड़ीसा सरकार के द्वारा। उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक, छत्तीसगढ़ के भूपेश बघेल और राजस्थान के आपको अशोक गहलोत हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS था जिस पर हमने चर्चा किया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।